नमस्कार आप देखे हैं रास्ट खबर और मैं हूँ आपके सांथ सोनू पांडे खबरों में आगे बढ़ने से पहले आज की सुर्खियों पर एक नजर गोपास्मी परोपर कारक्रम का आयोजन गौ माता के महत्त पर डाला गया प्रकास नमांकन भरने वाले प्रत्यासियों की लगी भीर बागी प्रत्यासियों ने भी किया नमांकन दाखिर विविद सेवा जागरुकता सिवीर का आयोजन, मा सरस्वती को दीप प्रजलिद कर हुआ सुभारम, उधिस्त्री फाउंडेशन ट्रस्ट ने दिया फरनीचर और बेंच, विधायक स्री संजे गुपता ने ट्रस्ट की की प्रसंसा, गाउं में डेंगु का प्रकोप जारी, अस्पताल से लोटने के बाद महिला की मौत, अब खबरे विस्तार से, खबरों में सबसे पहले बात राजस्थान के उपखंड मुख्याले की, जहां नंदनी गोपाल गौसाला में गोपास्तमी पर्व और अनकुट महत्सों के मद्देनेजर एक कारिकरम का आयोजन किया ग है, उन्होंने कहा कि सभी लोगों को समय निकाल कर गौसेवा करनी चाहिए, राजस्थान सरकार भी परतेक ग्राम पंचायत पर एक गौसाला अस्थापित करने जा रही है अगली खबर राजस्थान के चित्तोर गड़े इलाके की, जहन नगर परिशत चुनाओं के नमांकन की प्रक्रिया के चौथे दिन नमांकन भरने वालों की भीड लगी रही इस दोरान दोनों प्रमुख दलों के प्रत्यासियों के सांथ सीं, कुछ बागी प्रत्यासियों ने भी अपना नमांकन निर्दलिये प्रत्यासी के रूप में दाखिल किया है बागी प्रतियासियों के मैदान में उतरने से कई जगों पर मुकाबला त्रिकोनिय होने की आसंका जताई जा रही है नए मुद्दे यहां पर जैसे सफ़ाई की विवस्ता पहले से चली आ रही है कुछ सड़कों की मरमत की आवस्यता रहती है क्योंकि यहां पर टाफिक का आवगमन काफी ज्यादा है गुंदी रोड है तो उसमें सड़कों का सुधार रोड से हो जाए कुछ पावटा चोक के पर पार्किंग की सुधा जिसे रोड वेज बस रुकती है कुछ जीपे खड़ी रहती है जो आगे बसी के लिए जाती है तो उसके लिए कुछ इस्तान तरन करके आगे बाहर में कुछ एसी विवस्ता की जाए उसके लिए मैं प्यास तरहूंगा तो बुंदी रोड से जो समीति के तत्वाधान में अस्थानिये राजकिये बालिका उच्च माधिमिक विद्याले में विधिक सेवा जागुरुकता सिविर का आयोजन किया गया विद्याले पहुंचे आतीथियों ने मासरस्वती को मालयारपन एवम दीप्रजलीद कर कारक्रम का सुभारंब किया इस दोरान अतिरिक्त मुख्य नयाईक मजिस्टेट डॉक्टर प्यांका पारिक ने कारक्रम में उपस्तित छात्राओं को बाल अधिकार और बाल विवाह सिख्चा के महत्यों से ओगत कराया इसके अलागा उन्होंने बालिकाओं को गुड टच, बैड टच सहित कई महत्यो इस दोरा सोमवार को राजकिय उच्च प्रार्थमिक विद्याले में ऑफिस फरनीचर एम छात्र छत्राओं को स्कूल बेंच प्रदान किये गए इस मौके पर माननिय विधायक स्री संजे गुपता मुख्य अतिती के तौर पर सामिल हुए जिसके बाद उन्होंने बच्चों को उत्साह वर्दन किया साथ ही उन्होंने स्री फाउंडेशन ट्रस्ट की जम कर प्रसंचा की और समाज के विकास में स्री फाउंडेशन ट्रस्ट की भूमिका को तहर दिल से सुक्रिया अधा की इस औसर पर उप सिक्षा अधिकारी स्री अमित कोठियाल भी मौजूद रहे स्री सिमेंट फाउंडेशन ट्रस्ट जो कि अग्बर पूर्प में स्ताफिदे के काई है अपने आज पास के सभी ग्रामों में अग्बर पूर्प नगला किताब पीपली में विध्यालेओं शिकेत सालेओं और साजने के स्तानों के लिए प्रारम से ही कारे कर रही है आज अमने अग्बर पूर्प इस्कूल में बच्चों में बैटने के लिए बेंच और फरनेशर की विवस्ता की है साथी साथ अध्याकोंग गळों के लिए बीठने के लिए चेर्ज दी गए हैं हमारा हमेशा से ये प्रयास है कि किसी दा किसी तरह से राष्ट की सेवा दे जाए यह जो इस्कूल के बच्चे हैं हमारे देश के भावी नागरिक हैं यदि हमारे से किसी भी प्रतार से इनकी शिक्षाने को सही हो सकी तो हम अपने आपको खुश नसीब समझेंगी अगली खबर उत्राखन के लसकर इलाके से हैं जहां इलाके के डूंगरपूर गाउं में डेंगू होने से लगभग 33 वर्षिय महिला की मौत हो गई है परिजोनों का कहना है कि एक दिन पहले ही होस्पीटल से छुट्टी करा कर घर आये थे जिसके बाद महिला की तबियत अचानक ज्यादा खाराब हो गई और देखते ही देखते उसने अपना दम तोड़ दिया बताया जा रहे कि पहले भी इस गाउं में डेंगू के प्रकोप से एक महिला और एक पुरुस की मौत हो चुकी है ग्रामिनों का आरोप है कि इस बारे में कई बार सरकारी अस्पताल में जानकारी दी जा चुकी है लेकिन अभी तक दवाई का छिड़काव नहीं किया गया है लेकिन अभी दिनों से बीमारी हो रहे है जो जेंगू कारण दो तिन मोत हो चुकी है और ना तो नाली साप होती है यहां पर जिसे कारण बढ़ा पड़ा रखता है जगह जाए पर कोई सभाई का ध्यान नहीं दिया आता जिसे कारण बीमारी बढ़ते रहते है यह हो राजी है आपर जो मरतका है यह डंगू से ही इन तक अगर निगम चुनाओ के बागी प्रत्यासी के रूप में उत्रे गौरव गोयल को बीजेपी की तरफ से लागातार मनाने की कोशिस की जा रही है उनको मनाने के लिए एक के बाद एक बड़े नेता उनसे मिलने पहुच रहे है मंगलवार को भी पार्टी के वरिष्ट नेता नरेश बंसल प्रदेश महामंत्री विने गोयल आदेश सहित नेताओं ने उन्हें मनाने की पूरजूर कोशिस की लेकिन गोयल का साफतोर पर कहना है कि पार्टी को जो फैसला लेना था वो ले चुकी है अब जनता की बारी है अगली खबर उत्राखन के लाल कुआ इलाके से है जहां हल्दवानी प्रभाग वन के वनाधिकारी महातिम यादों ने अपने प्रभाग के सभी वन बीट चौकियों, रेस्ट हाउस और रेंज का रेयाले का निरिक्षण किया बताया जा रहा है कि जंगलों के बीच बनी वन सीट चौकियों में लाइट और पेजल की प्रमुख समस्या देखी गई है यहाँ वन रक्षकों के सामने सबसे बड़ी चुनोती हाथियों की है जो कभी-कभी यहाँ आकर वन चौकियों में कई समानों को निशाना बना देते हैं यह हल्दवानी वन प्रभाग के अंदर गत नंदौर वन जी अबैरन का जो छेतर आता है तो उसमें जौलासाल रेंज के आज दोरे पर में था तो जौलासाल रेंज के जितनी भी चोकिया और जो रेंज आफिस है वो हमारा पावर गिट से जूला हुआ नहीं है और वहाँ पर जो सबसे बड़ी आज की समय में जो समस्या है जो चुनोती है वह यह कि वहाँ पर बिजली की एक सुचार विवस्ता करना है तो इसके तहट सोलर पैनल्स की विवस्ता की जारिया सोलर इन्वर्टर लगाया जा रहे हैं ताकि लोचनी के अची विवस्ता हो सके और गर्मी के समय में ग्रीस मृतू में पंखे भी चल सके और जो बड़ी चो में दोनों पक्षों के गणमान नागरीक और वरिष्ट पत्रकार मौझूद रहें इस दौरान अवयद्या मामले को लेकर सुप्रीम कोर्ट से आने वाले फैसले के मद्यनेजर सुरक्षा ब्योस्ता बनाए रखने पर चर्चा की गई ग्यात हो कि असामाजिक तत्तों से न पर चर्चा की गई थी जो अभी आगामी आयुद्या मुद्यक को लेकर जो मानिय सुप्रीम को जज्मेंट देने वाली है तो उसके संबन में हमारी तयारी क्या रहेगी तो इसमें सभी से चर्चा की गई जो भी हमारे सब को समझाया गया कि सभी अगली खबर भी मद्यपदेश के बैरसिया इलाके से हैं। जहां मुख्यमंत्री द्वारा तिर्थ दर्शन का आयजन किया गया। इस दोरान पटना साहिब की यात्रा के लिए बैरसिया नगरपाली का वार्ड संख्या 13 के पारसद भागिसरी चंचल खत्री ने अपने वार्ड से 60 बुजुर्गों की यात्रा के लिए रजिस्टेशन कराया। साथ ही पारसद खत्री खुद अपने वार्ड के बुजुर्गों के सहायक बनकर यात्रा के लिए रवन हुए। इस औसर पर CMO निरुकमा साह ने यात्रियों का रेंज चौड़ाहा माता मंदिर पर पुस्प मालाओं से स्वागत किया। बताया जा रहा है कि पारसद ने अब तक अपने वार्ड से 760 यात्रियों को तिर्थ दर्शन करा चुके हैं। खबरों में अब आत यूपी के बुलंद सहरी लाके की, जहां सिर्राम जन्म भूमी विवाद पर सुप्रीम कोट के आने वाले फैसले को लेकर DM और SSP ने जिले भर के उलेमाओं के साथ मिटिंग कर छेत्र में सांती ब्योस्था बनाए रखने की हिदायती है। इसके साथ ही उनसे मस्जिद और मदर्सों में आने वाले लोगों को समझाने की भी अपील की गई है। वही मुस्लिम उलेमाओं ने भी प्रसासन को अपने तपके के लोगों को समझाने का भरोसा दिलाते हुए प्रसासन को यह सुझाओ दिया कि अगर ये मिटिंग हिंदू भाईयों के साथ भी होती तो प्रभाव अधिक होता। देखे आपको मालूम है कि निकट 29 में मानने उचितम ने आले दोरा अधिया के समझ में फैसला आना है। तो हम लोग प्रिवेंटिव मेजर्स के तहट जन्पत के जितने भी एफेक्टिव मुस्लिम समधाई के लोग हैं जादर तर लोगों को बुला के आज उस सान्ती सवहार्दपूर्द माहूल को कायम रखने और कैसी भी इमर्जेंसी सिच्वेशन से बचने के लिए आज उन अगली खबर उत्तरपदेश के जनपत फिरोजावाद की है जहां थाना रसूलपूर्चेत्र के ग्राम मोडा में बीजेपी कर्याले के ठीक सामने और रोड हाइवे पर रिसी पंचोरी की घर में घुसकर दिन दहरे हत्या कर दी गई थी सूचना मिलते ही मौके पर के लिए भेज दिया और जल से जल हत्यारों को गिरफतार करने की बात कही थी लेकिन हत्या के इतने दिनों बाद भी पुलिस को हत्यारों का कोई सुराग नहीं मिल पाया है और बात करेंगे यूपी के बुलंद सहरी लाके की जहां पुलिस टीम ने अपनी जान जोखिम में डाल कर आत्म हत्या का प्रयास कर रहे है यूवक को बंद कमरे से निकाल कर यूवक की जान बचाई है बताया जा रहे कि यूवक मिट्टी के तेल में पूरी तरह से भीगा हुआ था कमरे में कपड़े और अन्य समान में आग लगी हुई थी घटना की सूचना मिलते ही मौके पर पहुँची पुलिस द्वारा मिट्टी के तेल में भीगे यूवक को बाहर खींच कर उसकी जान बचाई गई जिसके बाद लोगों ने पुलिस की जम कर तारीफ की अगली खबर यूपी के अमेठी से है जहां यूपी पुलिस के महानिदेशक और पुलिस विभाग के मुखिया ओपी सींग अपने एक दिवसिये दोरे पर अमेठी पहुँचे इस दोरान उन्होंने इलाहबाद रेंज, फैजाबाद रेंज, डि आईजी और अयोध्या के आईजी के सांथ सांथ आसपास के जनपत के पुलिस अधिक्चकों के सांथ करीब एक घंटे थक बैठक की डि जी पे ने सभी पुलिस अधिकारियों और थाना प्रभारियों को आदेशित करते हुए कहा कि कानून को सिद्रिण बनाने के लिए किसी भी तरह की लापरवाही बरदास्त नहीं की जाएगी सबसे बड़ी चीज है कि लीड बैंक्स जो हमारे हैं उनकी मीटिंग हमारे अधिकारियों ने की है उसमें बहुत सी चीजों को हम लोगों ने इशारा किया है बैंकों कुछ कमियां उनकी हैं जैसे CCTV कैमरा नहीं चल पा रहा है या बैंकों का लोकेशन जो टाइनी बैंक से लोकेशन ऐसे हैं जिसमें और भी स्ट्रिंथन करने की जरूरत है कई बैंक के यूनिट्स में गार्ड्स नहीं है उनको भी स्ट्रिंथन करने की जरूरत है सायरन लगाने की जरूरत है और एटियम किस प्रकार हम सुववस्तित रूप से एटियम को प्रती स्थापित कर सके इस पर भी काम किये जाने की आउशकता है लेकन कई ऐसे अपराद हैं जिम्में हमने closer monitoring करके अपने 6 अधिकारियों से भी बात किया और 6 अधिकारियों से बात करने के बाद एक निश्कर्स ये निकला कि हमारी यदिपी क्राइम अपराद की स्तिती में बहुत सुधार हुआ है पिछले दो सालों में फिर भी हम और भी ज्यादा मेहनत करके अपराधियों को और भी कठोर्तम सजा दिलवा सकते हैं और उसकी प्रतिबधता हमने आज देखी अपने अधिकारियों में और उस पर हम काम करेंगे फिलाल के लिए इस बुलिटिन में मेरे साथ बस इतना ही देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए बने रही है रास्ट खबर के साथ